किसान भाई और नमस्कार, स्वागत है आपका The Advanced Agriculture YouTube चैनल में आज की इस वीडियो पर हम बात करने वाले हैं मिर्च की फसल पर पीला पन को आप दूर करें केवल और केवल मात्र पांच दिनों पर तो मिर्च में पीला पन यदि है, फसल कमजोर है मिर्च की पत्ते प्रकास संसलेसन की जो किरिया है वह ठीक तरीके से नहीं कर पा रहे हैं और फल और फूल कमा रहे हैं, साइज सेप मिर्च का अच्छा नहीं है तो उसके लिए आपको कौन सी खाद किस स्टेज पर कितनी मात्र पर देना है और कौन सी सावधानी रखनी है और उसके साथ आप और कौन सी खाद मिलाएंगे जिससे आपकी मिर्च का कलर फूल फल ड्रॉप नहीं होंगे और फल फूल भी सीध है और फसल भी जो हरी भरी अधिक मात्र पर हो जाएगी और जो ग्रोथ है वड़वार है वो भी ठीक तरीके से होगी नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं एडवांस एगरिकल्चर यूटूब चैनल मैं हूँ आपका दोस्त सिब चलिए शुरू करते हैं देखे मिर्च की फसल पर कारण कोई से भी हो सकते हैं पीलापन के जैसे रश्चूसक कीटों के प्रकोप की कारण भी पीलापन रोग आता है पानी अधिक मात्रा पर देने से भी यानि बहुत जल्द जल्द पानी देने से भी मिर्च की फसल पर एकदम पीलापन वना रहता है तो आवस्ता अनुसारी हमको सीचाई करना है यह समस्या देखने के लिए मिल सकती है और नाइट्रोजन की डिफिसेंसी के कारण भी पीलापन हमको नजार आने लगता है और गरम जादा अधिक गरम मौशम से भी पीलापन हमारी मिर्च की फसल पर वना रहता है तो पीलापन को हम दूर कैंसे कर सकते हैं आईए समझते हैं तो 5 किलोग्राम हमको केल्सियम नाइट्रेड लेना है और उसके साथ हमारी फसल स्ट्रॉंग हो और फलफूल अधिक मात्रा पर आए तो 5 kg आपको calcium nitrate और 500 g आपको boron V20% वाली को इन दोनों को mix करके आप drip सीचाई से दे सकते हैं इसके अलावज जो किसान भाई सावान तरीकी सखेती कर रहे हैं drip mulching नहीं लगाई है तो 5 kg आपको लेना है calcium nitrate और 500 g बोरon लेना है इन दोनों को mix करना है और लगभग जड़ों से 5 cm दूर एक छोटा सा गड़ा खूदना है और उस गड़े पर लगभग इसी खात को 1-2 चमस की मात्रा पर दे कर गड़े को बंद करके आप बापस एक दिन बाद सीचाई कर दीजिए बहुत ही अच्छे result और परड़ाम मिलेंगे मिर्च की फसल पर पीलपन को दूर करने के लिए कि किस ग्रेट को चलाना चाहिए इसकी वीडियो आप तक होच जाएगी यदि आप कमेंट करेंगे तो इस पेसल एनपिकी की ग्रेट चलाते रहिए और समय साहे पर आप जो अपनी मिर्च की फसल पर केल्सेम नाइटेट का इस्तमाल करते रहिए आपकी फसल बहुत हरी भरी हो जाएगी और काफी अच्छा उत्पादन उपच देखने के लिए मिल पाएगी यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को अन्न किसान भाईयों तक सेर जरूड करें शुक्री है